हेलो बच्चों, कैसे हैं आप? उम्मीद करती हूँ आप बढ़िया और एकदम मज़े में होंगे। बच्चों, आज हम विशेषण के बारे में जानेंगे। सामने हमारे चित्र दिए गए हैं, उनमें क्या कहा गया है ये पढ़ के समझ लेते हैं। मेरी फ्रॉक महरून है, प्लेट में पाँच लड्डू रखे हैं, यह आदमी बूढ़ा है, यह लड़का मोटा है। तो बच्चों, इन वाक्यों में महरून फ्रॉक की विशेषता का सूचक है, पाँच शब्द लड्डुओं की विशेषता का सूचक है। इसी प्रकार बूढ़ा शब्द आदमी की विशेषता के बारे में बता रहा है तथा मोटा शब्द से लड़के की विशेषता का बोध हो रहा है। तो ऐसे शब्द विशेषण कहलाते हैं। आइए परिभाषा जाने विशेषण की। जो शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं विशेषण कहलाते हैं। चलिए अब विशेषण के भेद जान लेते हैं। विशेषण के निम्नलिखित पाँच भेद होते हैं। पहला है गुणवाचक विशेषण। वे विशेषण शब्द संज्ञा अथवा सर्वनाम के गुण, दोष, आकार, स्वाद, स्पर्श, दशा, अवस्था का बोध कराते हैं, वे गुणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे तोता हरे रंग का है, बगीचे में रंग बिरंगे फूल खिले हैं, आलसी दीपक अब तक सो रहा है। तो बच्चों, इन वाक्यों में रंगीन छपे शब्द हरे रंग बिरंगे तथा आलसी वाक्य में आए संज्ञा शब्दों के रूप, रंग, आकार, प्रकार तथा दोष के बारे में बता रहे हैं। अतः यह गुणवाचक विशेषण है। गुणवाचक विशेषण असंख्य है, उनके कुछ मुख्य प्रकार इस प्रकार है। जैसे पहला है गुणबोधक। बुद्धिमान, योग्य, अच्छा, विनम्र, दयालु, ये शब्द होंगे गुणबोधक। दोषबोधक होंगे बुरा, मूर्ख, अयोग्य, पापी, अपवित्र आदि। और भी होंगे। स्थान बोधक होंगे जैसे अंग्रेजी, बनारसी, हरियाणवी आदि। समय बोधक होंगे दैनिक, साप्ताहिक, नया, पुराना, मासिक आदि। दशा अवस्था बोधक होंगे कमजोर, अमीर, गरीब, युवा आदि। गंध बोधक हैं खुशबूदार, बदबूदार, गंधहीन, सुगंधित आदि। रंग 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 बोधक हैं सुनहरा, चमकीला, सफेद, काला, आसमानी, लाल आदि। आकार बोधक हैं नुकीला, मोटा, पतला, चौड़ा, गोल आदि। स्वाद बोधक हैं कड़वा, कसैला, नमकीन, खट्टा, मीठा आदि। स्पर्श बोधक है मुलायम, खुरदरा, नरम, कठोर, कोमल आदि। चलिए गुणवाचक विशेषण की पहचान के बारे में जानें। विशेष्य के साथ कैसा, कैसी लगाकर प्रश्न करने पर जो उत्तर प्राप्त होता है वह गुणवाचक विशेषण होता है। जैसे यह लाल गुलाब है, कैसा गुलाब? लाल गुलाब। राहुल गांधी युवा नेता है, कैसे नेता? युवा नेता। दूसरा है परिमाणवाचक विशेषण। संज्ञा या सर्वनाम की नाप तोल की जानकारी देने वाले शब्दों को परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। चित्रों को माध्यम बनाते हैं इसको जानने के लिए। पहले चित्र में मेरी बाइक में पेट्रोल कम है, मुझे तीन मीटर कपड़ा दो, मुझे थोड़ा पानी दे दो।
तो बच्चों, यहाँ जो रंगीन शब्द छपे हुए हैं, इनमें कम, तीन मीटर तथा थोड़ा क्रमशः पेट्रोल, कपड़ा तथा पानी की माप तोल की जानकारी दे रहे हैं। अतः ये परिमाणवाचक विशेषण है। परिमाणवाचक विशेषण के निम्नलिखित दो भेद होते हैं। पहला है निश्चित परिमाणवाचक विशेषण। निश्चित, जिसमें निश्चित हो मात्रा। जो विशेषण शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित परिमाण का बोध कराते हैं, उन्हें निश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे मेरा विद्यालय तीन किलोमीटर दूर है, यानी कि आपको निश्चित तौर पे पता है कितने किलोमीटर दूर है, तो निश्चित परिमाणवाचक। पिताजी दो लीटर दूध लाए, कितना लीटर दूध लाए? दो लीटर, निश्चित है, तो परिमाणवाचक निश्चित परिमाणवाचक है। दूसरा है अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। जो विशेषण शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम के निश्चित परिमाण का बोध नहीं कराते, उन्हें अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे मुझे गाड़ी में कुछ पेट्रोल डलवाना है, कितना? दो लीटर, दस लीटर, पंद्रह लीटर, बीस लीटर, नहीं पता, तो अनिश्चित परिमाणवाचक। डिब्बे में थोड़ा सा अचार है, कितना है? इतना है, इतना है, इतना है, नहीं पता, तो अनिश्चित परिमाणवाचक विशेषण। तीसरा है संख्यावाचक विशेषण। जो विशेषण शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम की संख्या संबंधी विशेषता बताते हैं, वह संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे सामने हमारे तीन चित्र दिए गए हैं, इनमें क्या कहा गया है? राधा के पास तीन पेंसिलें हैं, मेरे पास कुछ रुपए हैं, पेड़ पर अनेक फल लगे हैं। तो बच्चों, जहां ये रंगीन शब्द छपे हैं यहाँ पर, इनमें तीन, कुछ तथा अनेक क्रमशः पेंसिलें, रुपए तथा फल की संख्या की जानकारी दे रहे हैं। अतः यह संख्यावाचक विशेषण है। संख्यावाचक विशेषण भी दो प्रकार के होते हैं। पहला है निश्चित संख्यावाचक विशेषण। जिन विशेषणों से संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित संख्या का बोध हो, उन्हें निश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे राम के पास दस रुपए हैं, महिला ने एक दर्जन केले खरीदे, यानी कि दस और एक दर्जन निश्चित संख्या का बोध करा रहे हैं, तो निश्चित संख्यावाचक विशेषण। दूसरा है अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। जो विशेषण शब्द किसी संज्ञा या सर्वनाम की निश्चित संख्या का बोध नहीं करवाते हैं, उन्हें अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण कहते हैं। जैसे मैंने उसे कुछ पुस्तकें दी, कितनी दी? एक दी, दो दी, दस दी, नहीं पता, तो अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण। आज कक्षा में थोड़े ही विद्यार्थी आए हैं, अरे कितने आए हैं? दो आए, दस आए, बीस आए, संख्या का पता नहीं है तो अनिश्चित संख्यावाचक विशेषण है। चलिए संख्यावाचक विशेषण तथा परिमाणवाचक विशेषण में अंतर जानें।
जिनकी गणना की जा सकती है, वे संख्यावाचक विशेषण कहलाते हैं तथा जिन्हें मापा तोला जा सकता है, वे परिमाणवाचक विशेषण कहलाते हैं। जैसे संख्यावाचक विशेषण है, दस छात्र पढ़ रहे हैं, दस संख्या में गिनती हो रही है तो संख्यावाचक विशेषण। दस किलो चीनी लाओ, दस किलो चीनी चीनी की गणना नहीं कर सकते आप दस किलो तो परिमाणवाचक। दो रोटी खा लो, संख्यावाचक। दो लीटर दूध रखा है, दूध की गणना की कर सकते हैं आप? नहीं ना तो परिमाणवाचक। एक दर्जन केले दो दो, एक दर्जन मतलब बारह केले, गिनती हो रही है तो संख्यावाचक विशेषण। मुझे एक मीटर कपड़ा चाहिए, एक मीटर कपड़ा, इसकी गिनती कर सकते हैं? नहीं ना तो परिमाणवाचक विशेषण है ये। चौथा है सार्वनामिक विशेषण। जब सर्वनाम शब्द संज्ञा शब्दों के पूर्व लगकर उनकी ओर संकेत करते हैं तो उन्हें संकेतिक विशेषण या सार्वनामिक विशेषण कहते हैं। यहाँ भी हमारे सामने तीन चित्र हैं, इनमें क्या कहा गया है आइए पढ़कर समझें। यह रेलगाड़ी दिल्ली जाती है। इस चित्र को ध्यानपूर्वक देखो, कोई व्यक्ति दरवाजे पर खड़ा है। तो बच्चों यहाँ पर जो रंगीन शब्द छपे हैं, यह इस तथा कोई, ये सर्वनाम शब्द विशेषण की भांति प्रयुक्त हुए हैं। प्रयुक्त सर्वनाम के साथ क्रमशः रेलगाड़ी, चित्र तथा व्यक्ति संज्ञा शब्दों का प्रयोग हुआ है, अतः यह सार्वनामिक विशेषण है। चलिए इसमें जानने योग्य बात को जान लेते हैं कि सार्वनामिक विशेषण को संकेतवाचक विशेषण भी कहते हैं। इसलिए आपने घबराना नहीं है, अगर संकेतवाचक आ गया कि संकेतवाचक किसे कहते हैं तो आप समझ जाइए सार्वनामिक विशेषण ही है। चलिए अब सर्वनाम और सार्वनामिक विशेषण में अंतर जानें। संज्ञा के स्थान पर प्रयोग किए जाने वाले शब्द सर्वनाम कहलाते हैं, किंतु जब सर्वनाम शब्द संज्ञा से पूर्व लगकर उसकी ओर संकेत करते हैं तो वे सार्वनामिक विशेषण कहलाते हैं। जैसे सर्वनाम है वह पढ़ रही है, सार्वनामिक विशेषण वह लड़की पढ़ रही है, लड़की संज्ञा शब्द है, उससे पहले सर्वनाम आया वह, तो सार्वनामिक विशेषण बन गया। कोई आया है, कोई सर्वनाम, कोई व्यक्ति आया है, व्यक्ति से पहले कोई आया तो सार्वनामिक विशेषण। वे खेल रहे हैं, वे सर्वनाम शब्द, वे बच्चे खेल रहे हैं, बच्चे संज्ञा शब्द है, बच्चे से पहले वे आया तो सार्वनामिक विशेषण बन गया। पांचवा है व्यक्तिवाचक विशेषण। वह विशेषण जो व्यक्तिवाचक संज्ञा से बनता है उसे व्यक्तिवाचक विशेषण कहते हैं। जैसे अपूर्वा को नागपुरी संतरे पसंद है, कश्मीरी सेब मीठे और लाल होते हैं, मैंने जयपुरी साड़ी पहनी है, तो ये व्यक्तिवाचक विशेषण है। चलिए विशेषणों की तुलना जानें। तुलनात्मक दृष्टि से गुणवाचक विशेषण की निम्नलिखित तीन अवस्थाएं मानी जाती है। पहला है मूलावस्था।
जब किसी एक व्यक्ति, प्राणी, वस्तु या पदार्थ में गुण या दोष का सामान्य उल्लेख होता है तो उस विशेषण को मूलावस्था कहते हैं। इसमें किसी की किसी से तुलना नहीं की जा सकती, जैसे मीरा सुंदर है, सीता मोटी है। दूसरा है उत्तरावस्था। इसमें दो व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं, स्थानों आदि से तुलना करते हुए किसी एक को सबसे श्रेष्ठ या सबसे हीन बताया जाता है। जैसे सीमा सरला से अधिक मोटी है, इसमें तुलना की गई है। मोहन राहन रोहन से अधिक, मोहन राम से अधिक बुद्धिमान है, इसमें भी तुलना है तो उत्तरावस्था। तीसरा उत्तमावस्था। इसमें अनेक व्यक्तियों, प्राणियों, वस्तुओं, स्थानीय आदि में तुलना करते हुए किसी एक को सबसे श्रेष्ठ या सबसे हीन बताया जाता है। इसमें सबसे अधिक, सबसे कम, सबसे बढ़कर, सर्वश्रेष्ठ आदि शब्दों का प्रयोग किया जाता है। जैसे रीता अपने घर में सबसे अधिक सुंदर है, विनय को कक्षा में सर्वाधिक अंक मिले। आइए कुछ विशेषण शब्दों की तीनों अवस्थाएँ जानें। अधिक मूलावस्था, अधिकतर उत्तरावस्था और अधिकतम उत्तमावस्था। उच्च, उच्चतर, उच्चतम, सुंदर, सुंदरतर, सुंदरतम, न्यून, न्यूनतर, न्यूनतम, श्रेष्ठ, श्रेष्ठतर, श्रेष्ठतम, महान, महानतर, महानतम, सरल, सरलतर, सरलतम, लघु, लघुत्तर, लघुत्तम, कठोर, कठोरतर, कठोरतम, योग्य, योग्यवर, योग्यतम, कोमल, कोमलतर, कोमलतम। आइए प्रविशेषण जानें। प्रविशेषण क्या है? बच्चों, वे शब्द जो विशेषण की विशेषता बताते हैं प्रविशेषण कहलाते हैं। जैसे रचित बड़ा मेहनती लड़का है, मेहनती एक विशेषण शब्द है और उसके आगे बड़ा प्रविशेषण, विशेषण की विशेषता बता दी। वरुण बहुत मोटा है, सुशीला अधिक बुद्धिमान है। तो इन वाक्यों में जो रंगीन शब्द छपे हैं, जिसमें बड़ा, बहुत तथा अधिक शब्द क्रमशः मेहनती, मोटा तथा बुद्धिमान विशेषण की विशेषता बता रहे हैं, अतः यह प्रविशेषण है। चलिए विशेषणों की रचना के बारे में जानें। बच्चों, हिंदी भाषा में कुछ शब्द मूल रूप से ही विशेषण होते हैं और कुछ विशेषण शब्दों की रचना संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया तथा अवयवों से होती है। तो चलिए जानें पहले संज्ञा शब्दों से विशेषणों की रचना करना। जैसे श्रम संज्ञा शब्द है, इससे विशेषण बना श्रमिक, विष से विषैला, अंत अंतिम, उदास उदासी, अपमान से अपमानित बना, इतिहास से ऐतिहासिक, प्रकृति से प्राकृतिक बना और बुद्धि से बुद्धिमान, गुलाब से गुलाबी बना, जोश से जोशीला बना। दूसरा है सर्वनाम शब्दों से विशेषणों की रचना करना। मैं से मेरा मुझसा बना, यह से ऐसा बना, वह से वैसा बना, जो से जैसा विशेषण बना और तुम से तुम्हारा, कौन से कौन कैसा विशेषण बना, कौन से कैसा विशेषण बना। तीसरा है क्रिया शब्दों से विशेषणों की रचना।
घूमना घुमक्कड़, देखना दिखावटी, बनाना बनावटी, भूलना भुलक्कड़, कमाना कमाओ, पढ़ना पढ़ाकू। और चौथा है अवयव से विशेषण शब्दों की रचना करना। ऊपर ऊपरी, बाहर बाहरी, पीछे पिछला, आगे अगला, नीचा निचला, भीतर भीतरी। आइए पाठ से संबंधित ध्यान देने योग्य बातें जानें। जो शब्द संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उन्हें विशेषण कहते हैं। विशेषण शब्द जिस संज्ञा या सर्वनाम की विशेषता बताते हैं, उसे विशेष्य कहते हैं। विशेषण के पाँच भेद हैं, गुणवाचक, परिमाणवाचक, संख्यावाचक, सार्वनामिक तथा व्यक्तिवाचक। तुलनात्मक दृष्टि से विशेषण की तीन अवस्थाएँ हैं, मूलावस्था, उत्तमावस्था और उत्तरावस्था। विशेषण शब्दों की रचना संज्ञा, सर्वनाम, क्रिया, अवयव आदि से की जाती है। तो उम्मीद करती हूँ बच्चों, आपको ये पाठ अच्छे से समझ आया होगा। अब विशेषण का अभ्यास कार्य आप स्वयं कीजिए।